Hello friends, welcome to crazy Gs Adda. तो आज हम आप लोग के लाए हैं biology से संबंधित top ten most important question. चूंकि फ्रेंड्स हम इससे पहले जो मैट्रिक का एग्जाम होने वाला है उससे संबंधित हम history, geography, पॉलिटिकल और economics से संबंधित सेट बाय सेट क्वेश्चन करा दिए हैं, जो कि सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन था। आज हम biology का सेट लेके आए, इसमें हम दस क्वेश्चन बताएंगे, दसों क्वेश्चन प्रीवियस ईयर मैट्रिक के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि कूटपाद किसमें पाया जाता है। बताना फ्रेंड्स, आपने पढ़ा होगा कि कूटपाद जो होता है वो किसमें पाया जाता है। ऑप्शन में आपको दिया पैरामीशियम, यूग्लिना, अमीबा, इनमें से कोई नहीं, यानी कि नन। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, अमीबा। तो कूटपाद किसमें पाया जाता है? तो अमीबा में फ्रेंड्स कूटपाद पाया जाता है। आप इसे ध्यान में रखिए, यह क्वेश्चन दो हज़ार सोलह में पूछा गया क्वेश्चन था। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण होता है, आपको बताना फ्रेंड्स प्रकाश संश्लेषण किस सिचुएशन में होता है, कब होता है। ऑप्शन में आपको दिया है रात में, दिन में, रात दिन में, उसके बाद सुबह शाम। तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दिन में। तो फ्रेंड्स केवल दिन में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। चूंकि देखिए फ्रेंड्स प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होने के लिए सूर्य का रहना आवश्यक है। सूर्य प्रकाश ही ना प्रकाश संश्लेषण करेंगे, जब दिन में ही सूर्य रहते हैं, रात में तो सूर्य रहते हैं नहीं, इसलिए प्रकाश संश्लेषण कब होते हैं, दिन में होते हैं। आप इसे ध्यान में रखिएगा, ये भी क्वेश्चन दो हज़ार पंद्रह में पूछा गया क्वेश्चन था। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्लोरोफिल वर्णक का रंग है। तो फ्रेंड्स ये बता दें क्लोरोफिल ये जो पाया जाता है, जिस तरह क्वेश्चन पूछेगा कि पेड़ पौधे का जो पत्ता होता है उसका रंग हरा होता है, किसके कारण? तो क्लोरोफिल के कारण। तो यहाँ क्वेश्चन पूछता है क्लोरोफिल वर्णक का रंग कौन सा होता है। ऑप्शन में आपको दिया हरा, नीला, लाल, सफेद। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा हरा। हम पहले बताइए पत्ते का रंग किसके हरा जो होता है किसके कारण? तो क्लोरोफिल के कारण ही पत्ते का रंग हरा होता है, इसमें मैग्नीशियम पाया जाता है। आप इसे ध्यान में रखिएगा कि क्लोरोफिल में कौन सा तत्व पाया जाता है, तो मैग्नीशियम पाया जाता है। क्या? मैग्नीशियम क्लोरोफिल में पाया जाता है। और पेड़ पौधे के पत्ते का रंग हरा क्लोरोफिल के कारण होता है, और खून का रंग लाल हीमोग्लोबिन के कारण होता है। अभी दोनों को याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन दो हज़ार पंद्रह और सत्रह में पूछा गया क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन है कि रक्त में आयरन की कमी से होने वाले एक रोग है, उस रोग का नाम बताना है कि रक्त में जो आयरन की कमी हो जाता है उससे कौन सा रोग होता है। ऑप्शन में आपको दिया टीबी, मधुमेह, उसके बाद एनीमिया, उसके बाद नन, यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा एनीमिया। तो फ्रेंड्स आयरन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो एनीमिया रोग होता है आयरन की कमी से। आप इसे ध्यान में रखिएगा, बहुत ही important question है। और फ्रेंड्स ऑप्शन ए में है क्या? टीबी। टीबी किससे होता है? तो फ्रेंड्स ये बैक्टीरिया से होता है, जीवाणु से होता है, और ये फेफड़ों पर आघात करता है। तो फ्रेंड्स फेफड़ों को ये प्रभावित करता है कौन? ये टीबी। टीबी को हम लोग बोलते हैं ट्यूबरक्लोसिस। आप इसे ध्यान में रखिए किससे होता है? बैक्टीरिया से होता है। ऑप्शन बी में मधुमेह, मधुमेह किससे होता है? तो इंसुलिन की कमी से मधुमेह होता है। आप इसे ध्यान में रखिएगा सभी क्वेश्चन को, बहुत ही important question था ये। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन है, तो बताना आपको फ्रेंड्स ऑक्सीजन क्या है। ऑप्शन में आपको दिया है वसा, एंजाइम, हार्मोन, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, हार्मोन। तो ऑक्सीजन क्या है फ्रेंड्स? ऑक्सीजन हार्मोन है। क्या है? हार्मोन है। ये क्वेश्चन 2013-20 में पूछा गया है, आप इसे ध्यान में रखिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। हम सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में जो भी पूछा गया है क्वेश्चन है बायोलॉजी से, उसी को हम कराएंगे सेट बाय सेट, ताकि फ्रेंड्स आप लोग सिर्फ देखते जाइएगा रिपीट, क्योंकि एग्जाम नज़दीक आ गया 2022 में फ्रेंड्स, फरवरी में एग्जाम है, तो फ्रेंड्स आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सिर्फ आप लोग देखते जाइएगा ताकि रिविजन आपको हो जाए सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि मनुष्य में वृक्क जो होता है फ्रेंड्स, किडनी बोलिए उसको, संबंधित है। वृक्क किससे संबंधित है? मनुष्य के शरीर में जो वृक्क होता है किडनी, वो किससे संबंधित है? ऑप्शन में आपको दिया है पोषण से, शोषण से, उत्सर्जन से, परिवहन से। तो इसका आंसर ऑप्शन सी है फ्रेंड्स, उत्सर्जन से। तो किडनी किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स वृक्क ये उत्सर्जन से संबंधित है। आप इसे ध्यान में रखिएगा फ्रेंड्स, ये अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का कार्य करता है, आप इसे ध्यान में रखिएगा। और पूछेगा कि वृक्क जो है किडनी, किडनी का इकाई क्या है? नेफ्रॉन। किडनी का इकाई क्या है? नेफ्रॉन। तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, तो बताना फ्रेंड्स स्वपोषी पोषण है उनमें किसकी किसकी आवश्यकता होती है। ऑप्शन में आपको दिया सी ओ टू की यानी कार्बन डाइऑक्साइड की, उसके बाद क्लोरोफिल की, सूर्य का प्रकाश, उसके बाद सभी। तो फ्रेंड्स स्वपोषी पोषण के लिए ये सभी की आवश्यकता होती है, तब ना खाना बनाएगा खाएगा। तो फ्रेंड्स इसलिए सी ओ टू, क्लोरोफिल और सूर्य प्रकाश सभी की आवश्यकता होती है स्वपोषी पोषण के लिए। आप इसे ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन 2013, 19, 21 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन बाहर निकलता है। आपको बताना है जो फ्रेंड्स जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है फ्रेंड्स उसमें जो ऑक्सीजन है वो कहाँ से प्राप्त किया जाता है या वो कहाँ से बाहर निकलता है। ऑप्शन में आपको दिया जल से, सी ओ टू से यानी कार्बन डाइऑक्साइड से, ग्लूकोज से, डिक्टियोजोम से। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स, जल से। तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन की प्राप्ति होता है जल से। वहीं पूछेगा सी ओ टू से तो वो वायुमंडल से सी ओ टू को लिया जाता है, लेकिन ऑक्सीजन की प्राप्ति प्रकाश संश्लेषण क्रिया में जल से होता है। किससे? जल से। आप इसे ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो फ्रेंड्स चलते हैं अब अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि मैग्नीशियम पाया जाता है। ये क्वेश्चन पहले बता दिए, उसमें क्लोरोफिल वाला वर्णक में जो क्वेश्चन था उसमें बता दिए थे मैग्नीशियम पाया जाता है। तो यहाँ भी पूछा है क्वेश्चन 2013 में पूछा, 2021 में पूछा है कि मैग्नीशियम पाया जाता है किसमें। ऑप्शन में आपको दिया है क्लोरोफिल में, लाल रक्त कण में यानी कि आरबीसी में, वर्णी लवक में, उसका श्वेत रक्त कण में यानी कि डब्ल्यूबीसी में। तो इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फ्रेंड्स, क्लोरोफिल में। तो मैग्नीशियम किसमें पाया जाता है? तो फ्रेंड्स मैग्नीशियम क्लोरोफिल में पाया जाता है और क्लोरोफिल के कारण ही पत्ते का रंग हरा होता है और खून का रंग लाल हीमोग्लोबिन के कारण होता है। आप दोनों को याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनुष्य में प्रमुख उत्सर्जी अंग है, तो बताना फ्रेंड्स मनुष्य में, मनुष्य के शरीर में कौन सा अंग है जो उत्सर्जन का कार्य करता है। इससे पहले भी बता दिए पहले वाला क्वेश्चन में कि उत्सर्जन का उदाहरण क्या था, वृक्क था ना। तो यहाँ भी ऑप्शन में आपको दिया रक्त, श्वेत ग्रंथि, वृक्क जिसको हम लोग किडनी बोलते हैं, और डी में अग्नाशय दिया है। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा फ्रेंड्स, वृक्क। तो मनुष्य के शरीर में उत्सर्जन जो अंग है, उत्सर्जी अंग, वो है वृक्क, जो कि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का कार्य करता है। कौन? वृक्क। और मतलब क्या कहते हैं उसको, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन और प्यूरिफिकेशन। तो प्यूरिफिकेशन करता है फेफड़ा, कौन करता है? फेफड़ा। लेकिन अल्ट्रा फिल्ट्रेशन करता है वृक्क, किडनी। आप ये दोनों को याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये उत्सर्जी अंग है कौन? वृक्क। और इसकी इकाई क्या है? नेफ्रॉन। आप इसे भी ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो फ्रेंड्स आज का ये टॉप टेन क्वेश्चन बस यहीं तक था। I hope सारे क्वेश्चन समझ लिए होंगे और सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर मैट्रिक जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स अगर आप नए हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच जाए। Thanks for watching video, धन्यवाद। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सेट के साथ।